दोस्तों, आज रिंग बनाने वाली मशीन के बारे में बात करेंगे। अगर हमें किसी मशीन के बारे में फुल फंक्शन का पता हो तभी हमें उसमें काम करने के लिए आसानी होती है, नहीं तो वो हमें ज़्यादा मुश्किल दिखाई देती है। तो ये रिंग बनाने वाली मशीन है, इसके बारे में बात करेंगे। इसमें क्या-क्या दिया गया है सामान, इसके अंदर हमें क्या-क्या काम इसमें करना पड़ता है, क्या इसका मेंटेनेंस है, इसके बारे में बात करेंगे। तो ये हमारे पास में तीन मशीनें आई है दोस्तों। तो इसको हम पहले तो जहाँ पे हमें ये वर्किंग स्टेशन है इसका वहाँ पे पहुँचानी है इस तरह से। और फिर इसमें यहाँ देखते हैं, इसमें ग्रीस फिल करना पड़ता है। ये ऑयल फिल्ड नहीं है, इसमें गियर ऑयल नहीं डलता है, यहाँ पे ग्रीस भरा जाता है। तो तीन के जी इसमें भरने के लिए बोलती है कंपनी इसकी। तो यहाँ पे हम इसमें ग्रीस भी भर देते हैं। दो पैडल इसमें लगते हैं, एक 90 डिग्री मोड़ता है, दूसरा 135 डिग्री मोड़ता है। और ये इसका कंट्रोल पैनल है जहाँ से हम इसको कंट्रोल करते हैं। ये पीएलसी है इसकी। और इसमें जो है ना दो फंक्शन होते हैं, एक 90 डिग्री मोड़ने का पैडल होता है, एक 135 डिग्री। ये आपको हमने बता ही दिया। और इस तरह से ये वर्क करती है। और ये ऐसा नहीं है कि 90 डिग्री मोड़ता है, उसके कम ज़्यादा करने के लिए कंट्रोल पैनल पर प्लस माइनस के निशान दिए रहते हैं। यहाँ से फेस चेंज कर सकते हैं हम। ये इसका सिलेक्टर स्विच है, ये प्लस माइनस है। इसमें सही साफ दिखाई नहीं दे रहा है तो हम दूसरी मशीन में आपको दिखा देंगे। तो 90 वाले के ऊपर है और 135 डिग्री वाले के नीचे में है कंट्रोल करने के लिए। और डिस्प्ले पे आपको आता रहता है यहाँ पे कितना प्लस माइनस करना है। और ये 90 डिग्री का इंडिकेटर है, ये 135 का है, और ये कॉन्टैक्टर 1 और कॉन्टैक्टर 2 के है। और नीचे ये मैनुअल चलाने के लिए है और यहाँ पे डायरेक्शन हम इसकी चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से है। हम इसको आपको चलाकर भी दिखाएंगे, यहाँ पे पूरा फंक्शन आपको बताएंगे। और ये इस तरह से दिखाई देता है इसका कंट्रोल पैनल। और अंदर पहले देख लेते हैं हमको, यहाँ पे पहले यहाँ पे लिमिट स्विच हुआ करते थे तीन, अब वो लिमिट स्विच ख़त्म करके यहाँ पे ये सेंसर लगा दिया गया है। ये सेंसर ही उन तीन लिमिट स्विच का काम कर रहा है अकेला। और इस तरह से ये डिटेक्ट करके पीएलसी को सिग्नल देता है कि कहाँ तक मशीन पहुँच गई है, 90 डिग्री तक पहुँच गई है, या जितना वो सेलेक्ट करके देती है वो इसको बता देता है कि यहाँ तक पहुँच गई है, फिर वो इसको वापस करने का निर्देश दे देता है। तो वापस जो करती है वो पीएलसी करती है, ये सिर्फ उसको डिटेक्ट करके पीएलसी को बताता है। पीएलसी फिर कॉन्ट्रैक्टर को उसी हिसाब से सप्लाई देती है कि जहाँ तक वो मोड़ना होता है वहाँ तक मोड़ के वो वापस चली जाती है। ये प्रोग्राम इसका रहता है। अब इसके पैनल के बारे में भी आपको बताएंगे और इसका मोटर भी हम देख लेते हैं। तो ये इसका मोटर है two point two, two point two kilowatt का, लगभग ये तीन एचपी हो जाएगा। तो इस तरह ये सेलेक्टर स्विच है जो फेस चेंज करता है। पीएलसी के पीछे का इंटरफेस आपको ऐसा दिखाई देता है और ऊपर चार तार वाला कनेक्टर है और नीचे इसमें कई सारे तार हैं, वो भी आपको बताएंगे। ये ट्रांसफार्मर है इस पीएलसी को सप्लाई देने के लिए और ये 380 वोल्टेज से 12 वोल्टेज सप्लाई देता है। इस पे लिखा हुआ भी है इसका प्रोग्राम, ये 380 वोल्टेज लेके 12 वोल्ट देता है। ये वोल्टेज एसी ही रहते हैं, डीसी इसमें कहाँ पे बनते हैं वो अभी बाहर में तो नहीं है।
या फिर ये पीएलसी 12 वोल्ट एसी से ही चलती होगी, क्योंकि अंदर हमने इसके नहीं देखा है। तो ये एसी से एसी बनाएगा ट्रांसफार्मर, तो जब तक डायोड नहीं लगेंगे तब तक वो एसी रहेगा। ये क्रॉस आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये इसमें इंटरलॉकिंग की गई है, तो दो कॉन्टेक्टर यूज़ करे गए हैं। तो एक के एनसी से दूसरे की ऑपरेटिंग कॉइल में गया है, जिससे कि एक चले तो दूसरा ना चले, क्योंकि एक फॉरवर्ड है और एक रिवर्स है। तो इस तरह का इसका प्रोग्राम यहाँ पे दिया गया है। पहले इसमें तीन कॉन्टेक्टर हुआ करते थे, तो लेकिन अभी दो कॉन्टेक्टर हैं। बेल्ट बी आठ सौ पचास नंबर की है और ये इसका एडजस्टर है, मोटर को आगे पीछे करने के लिए, थोड़ा ये बेल्ट को एडजस्ट करने के लिए, टाइट लूज करने के लिए ये बोल सकते हैं। तो इस तरह का इसमें एडजस्टर दिया गया है। यहाँ से हम इसको लूज करके कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये ग्रीस प्लेट है, यहाँ से खोल के इसमें ग्रीस भर लिया जाता है। और हम आपको दिखा देते हैं कि क्योंकि अभी ये जो है ना जल्दी जल्दी फिल करना होता है हमें, क्योंकि इसमें अगर ग्रीस ख़त्म भी ना हो लेकिन वो साइडों में लग जाता है, गियर फ्री हो जाता है और गियर ये ग्रीस साइड में आ जाता है। तो इस तरह से हमको इसका मेंटेनेंस ये ज़्यादा करना पड़ता है, क्योंकि ये ऑयल वाली नहीं है। गियर ऑयल जिसमें रहता है उसको हमें जल्दी देखने की ज़रूरत नहीं रहती है, लेकिन इसको हमें जल्दी जल्दी चेक करने की ज़रूरत पड़ जाती है, क्योंकि अगर हम इसका ध्यान नहीं देंगे तो जल्दी ही गियर ख़राब हो जाएगा और वो सूखा चलने की वजह से रगड़ खा के उसके दांते भी टूट सकते हैं और वो कटता रहेगा। और इस तरह से हमें इसको बिल्कुल अच्छी तरह फिल करके रखना चाहिए इसमें अच्छी तरह ग्रीस, क्योंकि इस पर निर्देश दिया हुआ भी है कि हर 50 घंटे के बाद आप ग्रीस इसका चेक कर लें। तो 50 घंटे के बाद नहीं तो कम से कम हफ्ते में तो हमें इसको चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि घंटे तो ज़्यादा चल जाती है हफ्ते में। यही इसका सबसे बड़ा मेंटेनेंस है, इसमें हमें बस ग्रीस का ध्यान रखना पड़ता है। अगर ये कंपनी इसको ऑयल फील्ड बना देती तो इतनी टेंशन ना होती, लेकिन पता नहीं क्यों इन्होंने ग्रीस का बनाया है ये। तो ग्रीस का है तो इसमें ग्रीस भरना पड़ेगा। इस पर देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि तीन के जी ग्रीस इसमें, तीन लीटर लिखा है, के जी तो हम बोल रहे हैं कि इसमें हर पचास घंटे में तीन के जी भरें, लेकिन इतना नहीं आता है, थोड़ा ही जो कमी पड़ती है वो हमें भर देना होता है। ये सेंसर है, इस पर क्या लिखा हुआ है ये भी हम देखने की कोशिश करेंगे। तो इस पर यह लिखा हुआ है, लेकिन ये भाषा अपनी समझ में नहीं आएगी क्योंकि सारी इंग्लिश तो है नहीं, इसमें चाइनीज़ है, आपकी समझ में आ जाए तो आप देख लेना। ये इंटरफेस है इसका यहाँ पे। तो अब हम इसके कनेक्शन के बारे में देखेंगे। ये सेंसर के कनेक्शन है, ऊपर की तरफ जो चार तार हैं, और नीचे की तरफ हम देख लेते हैं कि नीचे की तरफ क्या है। ये डी बी ए पाँच वोल्ट, ये सब जो है ना ये सेंसर के कनेक्शन है। तो सेंसर में चार तार जाते हैं और इसमें फिर यहाँ पे नीचे की तरफ भी देखेंगे कि क्या क्या है। तो नाइन वोल्ट और ये बाकी तो चाइनीज़ में लिखा हो तीन सौ अस्सी वोल्ट, यही हमारी समझ में आता है, बाकी तो हमारी समझ में नहीं आता है इसमें क्या है। ये मेन इनकमिंग है, ये मोटर की आउटगोइंग है, ये ट्रांसफार्मर है जो 380 वोल्टेज लेता है, 12 वोल्ट देता है, और ये 12 वोल्ट पहुंच जाते हैं हमारे यहाँ पे पीएलसी में इसकी ऑपरेटिंग सप्लाई के लिए।
यहाँ पे ये पहुँच गए। और बाकी ये ये हो गए हमारे तीन तार हो गए यहाँ पे, जो हमारे पैडल है उसके लिए। तो 90 डिग्री और 180 डिग्री वाला ये हमारे सेंसर के लिए चार तार। और भी तार देख लेते हैं, अभी ये वाले तार देख लेते हैं, ये चार तार गए हैं कॉन्टेक्टर में। और यही ऑपरेटिंग के हैं इसके, जो इसके दो तार इसके एनसी में जाते हैं और दो तार यहाँ पे सप्लाई के लिए जाते हैं। तो 380 वोल्टेज सप्लाई भी दी जाती है यहाँ से और दो तार कंट्रोल के लिए जाते हैं इसमें। तो इसमें हम देख लेते हैं कौन से कहें के लिए है। चार तार कॉन्टेक्टर के नीचे आए हैं, जिसमें लाल और पीला सप्लाई के लिए और नीला और हरा यहाँ पे इसके कंट्रोल के लिए है, जो एक दूसरे के एनसी में गया है और वहाँ से पार होके एक दूसरे के ऑपरेटिंग कॉइल में गया है। तो इस तरह से इसका प्रोग्राम हो जाता है। सारे तार के बारे में हमने आपको बता दिया है, दोबारा आप देखना चाहोगे तो देख लो। ये कंट्रोल के लिए, सप्लाई के लिए लाल और पीला, और ऊपर जो कनेक्टर है वो कनेक्टर है सेंसर के लिए। और ये प्लेट भी हमारे पास में जो है ये कच्चे लोहे की है, इसे हमें रिप्लेस करना पड़ेगा, तो हमें इसे को रिप्लेस करना पड़ेगा। ऐसे सब में कमी नहीं आती है, किसी किसी में आ जाती है। और ये एक पाइप से कनेक्ट रहता है सेंसर, इसमें एकदम ठोस रोड ये नहीं लगाते हैं, एक पाइप से कनेक्ट रखते हैं। तो इस तरह से ग्रीस भर के हमने इसको फिट कर दिया। अब इस कंट्रोल पैनल को आप दोबारा देख लो, इसमें बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है। ये प्लस माइनस करने के हैं नब्बे डिग्री वाले को। और नीचे हम ये पोलोथीन तार के दिखाते हैं यहाँ पे, ये 135 डिग्री से 180 डिग्री तक का एंगल के दिया है प्लस माइनस करने के लिए। तो इसमें बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है। और नीचे की तरफ आप देख सकते हैं, नीचे की तरफ इसमें चार इंडिकेटर भी दिए गए हैं। और इसमें फिर यहाँ पे कंट्रोल करने के लिए मैनुअल प्रोग्राम भी है और ऑटोमेटिक तो इसमें पैडल से है ही। तो यहाँ पे जब हम इसको चलाएंगे तो ये 90 डिग्री पे इंडिकेटर चलेगा और दूसरा ये फिर देखो एक 90 डिग्री वाला ये हो गया, 135 डिग्री वाला फिर यहाँ पे दूसरा ये जलेगा पास में ही। तो इस तरह से ये 135 डिग्री और के वन के टू, क्योंकि दोनों कॉन्टेक्टर चलते हैं। जब के वन चलेगा फॉरवर्ड वाला तो के वन वाला इंडिकेटर चलेगा, और जब पैडल किसी भी पैडल के साथ में जिस कॉन्टेक्टर का इंडिकेटर होगा वो जलेगा कॉन्टेक्टर के साथ में। तो ये इसमें प्रोग्राम दिया गया है। तो इस तरह से आप इंडिकेटर देख सकते हैं, पहले के वन और फिर के टू, क्योंकि पहले फॉरवर्ड चलती है और फिर रिवर्स चलती है। तीसरी Machine में भी हम कंट्रोल पैनल आपको दिखाएंगे। ये हमारे पास में दूसरी Machine है, तो पहले हमने पहले दिखाई थी, अब दूसरी और तीसरी के पास में चलेंगे, क्योंकि सारे के ग्रीस हमें चेक करना पड़ता है, तो सारी मशीनें हम चेक करेंगे। अब ये यहाँ पे आपको तीसरी Machine हम आपको दिखाएंगे। तो ये तो दूसरे नंबर की है, इसको भी चला करके आपको दिखा देते हैं। इस तरह से ये प्रोग्राम रहता है इसका। इंडिकेटर पे आप ध्यान दें कि इंडिकेटर 90 डिग्री वाला 90 के पैडल के साथ चलेगा, 135 वाला 135 के पैडल के साथ चलेगा। तो ये कंट्रोल पैनल इसमें यहाँ पे तीसरी Machine का है हमारे पास। इसमें देखो फॉरवर्ड, बैकवर्ड, चेंज डायरेक्शन, ये सब क्लियरली समझ में आ रहा है क्योंकि उसमें कुछ और लिखा हुआ था। तो अब आप देख सकते हैं इसका देखो 90 डिग्री के साथ में के वन के टू, और ये प्लस माइनस भी हम आपको करके दिखाते हैं कैसे ये प्लस माइनस होता है। जैसे 90 डिग्री है तो ऐसा नहीं कि 90 ही मोड़ेगा, यहाँ इसके पास में प्लस माइनस है तो माइनस करते हुए देखो ये एंगल घटता जाएगा और सरिया उतना ही कम मोड़ता जाएगा ये। और इस तरह से ऊपर का करने से, प्लस करने से हम इसके एंगल को बढ़ा सकते हैं कि इतना ज़्यादा हमें मोड़ना है। और नीचे ये 135 डिग्री वाला है तो इसको भी हम कम ज़्यादा कर सकते हैं इस तरह से प्लस माइनस करके। यहाँ से हम ये चूज़ करेंगे कि हमें सरिये को कितना मोड़ना है। तो ये यहाँ पे कंट्रोल करने के लिए हो गया। और नीचे इसमें मैनुअल प्रोग्राम के लिए है तो ये आप देख सकते हैं इंडिकेटर, वो तो हमने आपको बता दिया कि 90 वाला और 135 वाला ये के वन के टू के साथ कैसे चलते हैं। तो अब इसमें मैनुअल प्रोग्राम देख लो, ये चेंज डायरेक्शन का, इससे उल्टी चलने लगती है Machine ने, Machine उल्टी चलती है तो यहाँ से हम डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं। और फॉरवर्ड और बैकवर्ड आप समझते ही हैं, तो इसको हम आपको दिखा भी देते हैं वीडियो में कि किस तरह से ये जैसे बड़ी मशीनों में मैनुअल का प्रोग्राम रहता है, वो मैनुअल का प्रोग्राम इसमें इन्हीं पुश बटन में है यहाँ पे। तो इस तरह आपको यहाँ से थोड़ा दिखा देते हैं, ये फॉरवर्ड हम दबा देते हैं और Machine देखो के वन ऑपरेट हो गया, इससे के टू ऑपरेट हो गया। तो एक बैकवर्ड है, एक फॉरवर्ड है। तो इस तरह आप देख सकते हैं जितना दबाएंगे ये उतनी चलेगी। तो अभी थोड़ा दबाया और इस तरह जहाँ रोक देंगे वहीं रुक जाएगी और फिर हमें बैकवर्ड मैनुअली करनी पड़ेगी। तो ये इसका मैनुअली प्रोग्राम हो गया। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि इसका फंक्शन आपको समझ में आया होगा, कुछ जानकारी आपको ज़रूर मिली होगी इससे। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर करें और प्लीज़ हमारे चैनल SKElectrical को Subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।